Jubilant Foodworks के शेयर में हाल ही में करीब चार परसेंट की गिरावट दर्ज की गई। इसकी वजह उनकी parent company Jubilant Bhartia group का कोका कोला के बॉटलिंग बिजनेस में 40 परसेंट हिस्सेदारी खरीदने का फैसला है। यह bottling business Coca Cola brand के लिए भारत और श्रीलंका जैसे बड़े बाजारों में काम करता है। जुबिलेंट भरतिया ग्रुप ने यह डील कोका कोला के प्रमुख bottler ICL India Coca Cola bottling limited के साथ की है। आईसीएल कोका कोला के सबसे बड़े बॉटलर्स में से एक है और सॉफ्ट ड्रिंक्स के उत्पादन और वितरण का काम संभालता है। यह सौदा ग्रुप के लिए एक बड़ी रणनीतिक चाल मानी जा रही है, क्योंकि इससे जुबिलेंट भरतिया ग्रुप एक नए सेक्टर में कदम रख रहा है। हालाँकि, इस खबर के बाद बाजार में अलग अलग प्रतिक्रियाएँ देखने को मिली। निवेशकों को इस फैसले को लेकर कुछ संदेह है। Jubilant Foodworks, जो भारत में डोमिनोज पिज्जा और डंकिन डोनट्स जैसे ब्रांड्स के लिए जानी जाती है, का मुख्य फोकस फूड और रिटेल सेक्टर पर है। ऐसे में यह सवाल उठ रहा है कि कोल्ड ड्रिंक बॉटलिंग बिजनेस में पेरेंट कंपनी का निवेश Jubilant Foodworks के मुख्य व्यवसाय पर असर डाल सकता है या नहीं। शेयर बाजार में यह खबर आते ही Jubilant Foodworks के शेयर में गिरावट आ गई। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि यह निवेश कंपनी की दीर्घकालिक रणनीति के लिए फायदेमंद हो सकता है। कोका कोला एक वैश्विक ब्रांड है और उसकी बॉटलिंग यूनिट के साथ जुड़ना ग्रुप के लिए एक नया अवसर लेकर आ सकता है। वहीं कुछ लोग इसे जोखिम भरा कदम मान रहे हैं क्योंकि यह ग्रुप के मौजूदा बिजनेस मॉडल से काफी अलग है। जुबिलेंट भरतिया ग्रुप की इस डील के जरिए भविष्य में कोल्ड ड्रिंक सेक्टर में मजबूती के साथ जगह बनाने की योजना हो सकती है, लेकिन इस समय निवेशकों की प्राथमिकता Jubilant Foodworks के मुख्य बिजनेस पर है, जिससे उनके मन में सवाल उठ रहे हैं। यह देखना दिलचस्प होगा कि यह डील आने वाले समय में ग्रुप के लिए कितनी फायदेमंद साबित होती है। फिलहाल शेयर बाजार में इस फैसले को लेकर हलचल जारी है और इसने निवेशकों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। ऐसे ही ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।